हर एक एग्जाम, चाहे वो हिंदी हो, इंग्लिश हो, साइंस हो, एसएसटी और मैथमेटिक्स हो, Hindi, English, English, science, science, SST, इन सब के बीच में चार चार दिनों के गैप है और एसएसटी और मैथमेटिक्स के बीच में सिर्फ तीन दिन का गैप है। आज मैं आपको एग्जैक्टली बताने वाला हूं कि इन तीन तीन चार चार दिनों के बीच में एग्जैक्टली पढ़ाई कैसे करनी है, सो that जब आप बोर्ड एग्जामिनेशन लिखने के लिए बैठो अपने एग्जाम सेंटर में, आपका दिमाग सबसे ज्यादा एक्टिव रहे, आपके पास सबसे ज्यादा नॉलेज रहे और आपके अंदर इतना कॉन्फिडेंस रहे कि भाई चाहे एग्जाम कोई भी हो आप फोड़ कराओ। सिर्फ ये दस मिनट का सेशन इस चीज को बताने के लिए काफी है। तो watch this video till the end people. Welcome to this session. This is Abhishek, master teacher of physics at Vedantu. कैसी चले बच्चों जिंदगी? वेलकम टू अ धमाकेदार सेशन। एंड एज यूजुअल गाइस, अगर वीडियो अच्छी लगती है तो make sure to hit the like button, share this video, subscribe to the channel. और ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है टू अंडरस्टैंड कि यार गैप्स के बीच में पढ़ना कैसे है। इनफैक्ट मैं हिंदी से लेके शुरू कर रहा हूं आप लोगों के लिए, क्योंकि इस देश में बहुत सारे बच्चे सेकंड लैंग्वेज हिंदी चूज करते हैं अपार्ट फ्रॉम इंग्लिश। तो हम आज हिंदी से शुरू करेंगे और ना ही सिर्फ हिंदी, इंग्लिश के गैप्स में कैसे पढ़ाई करनी है, साइंस के गैप्स में कैसे पढ़ाई करनी है, आपके एसएसटी के गैप्स में कैसे पढ़ाई करनी है और फाइनली मैथ्स के गैप्स में कैसे पढ़ाई करनी है, मेरे अंदाज से, मेरे तरीके से मैं आपको बताने वाला हूं। अगर आपको ये सूटेबल लगता है तो आप अपना फॉलो कर सकते हो अभी के अभी, नहीं लगता है तो इट्स एब्सोल्युटली फाइन। कोई कोई एलिमेंट्स आपको अच्छे लगेंगे उनको आप डाल सकते हो, लेकिन मैं यहां पर इतना जरूर फोकस करूंगा कि आपकी रिवीजन पूरी हो जाए इन गैप्स में और साथ ही साथ आपकी प्रैक्टिस अच्छे से हो जाए और आप फिजिकली और मेंटली हेल्थी रहो, क्योंकि वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे लिए। क्योंकि यार देखो, अगर आप फिजिकली हेल्थी नहीं हो तो आपका दिमाग हेल्थी नहीं रहेगा, दिमाग हेल्थी नहीं रहेगा तो आप एग्जाम बेकार लिखोगे। आपका मूड अच्छा रहे, आपको ब्रेक्स मिले, ये सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए मैं आज आपको एक टाइम टेबल बताने वाला हूं कि गैप्स के बीच में पढ़ाई कैसे करनी होती है। तो वीडियो को एंड तक देखना। चलिए शुरू करते हैं। एंड एज यूजुअल पूरे सेशन का पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मेरा इंस्टा आईडी है abhishek sir underscore vedantu, वहां पर मिल सकते हैं। शुरू करते हैं। तो success doesn't come to you, you go to it, है ना। सक्सेस आपके पीछे थोड़ी बहुत भागेगी अगर आप काबिलियत की तरफ भाग रहे हो, लेकिन अब इस पॉइंट पे आपको उसकी तरफ दौड़ना पड़ेगा और उसकी तरफ दौड़ने के लिए मेहनत करनी पड़ेगी, फोड़नी पड़ेगी बच्चों, ठीक है। तो आज के सेशन का एक और उद्देश्य यह है कि भाई आप सब इतना मोटिवेटेड हो जाओ कि टेंथ एग्जामिनेशन हो या पूरी जिंदगी के हर एक स्ट्रगल को आप पूरा कर सको, ठीक है। चलिए फिर शुरू करते हैं। और आज के इस सेशन में जो भी आपके कंसर्न्स हैं गैप्स को लेकर, वो सारे कंसर्न्स को मैं पूरा करने वाला हूं। जैसे आपके शायद अभी कुछ कंसर्न्स होंगे, सर एग्जाम गैप कम है, क्या करें, सारे सब्जेक्ट्स कैसे होंगे मैनेज, कहीं सिर्फ एक ही सब्जेक्ट पढ़ते नहीं रह जाएं, क्या टाइम टेबल फॉलो करूं। तो ये सारे जो भी आपके डाउट्स हैं ना, वो सारे डाउट्स अभी मैं क्लियर करने वाला हूं। चलिए फिर शुरू करते हैं और शुरू करते हैं हमारे हिंदी एग्जामिनेशन से, जो आपके ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी 2024 को हो रही है ना। 2024 को आपकी इंग्लिश एग्जामिनेशन हो रही है और इस इंग्लिश एग्जामिनेशन में करना क्या है एग्जैक्टली, सॉरी हिंदी एग्जामिनेशन हो रही है 21 फरवरी को 2024, और करना क्या एग्जैक्टली ध्यान देते हैं, ठीक है। तो इसकी प्रिपरेशन प्रॉब्ली आप लोग शुरू कर लोगे फिफ्टीन फेब से, है ना। फिफ्टीन फेब से आप लोग इसकी प्रिपरेशन शुरू कर लोगे तो काफी अच्छी बात है। ये आपको ध्यान रखना है कि हिंदी का प्रिपरेशन आप फिफ्टींथ या सिक्सटींथ फेब से शुरू कर रहे हो। फिफ्टींथ सिक्सटीन फेब से शुरू करने के बाद आपको डे वन और टू में क्या करना है ध्यान से देखिए। Morning focus on grammar and literature, और ये कब करना है, ये आपको प्रिसाइसली 10:30 टू 1:30 पीएम, अ, करना ही करना है। 10:30 एएम टू 1:30 पीएम करना ही करना है। क्यों करना है सर इस वक्त पे स्पेसिफिकली? क्योंकि आपका बोर्ड एग्जामिनेशन इसी वक्त होता है, और जब आपका बोर्ड एग्जामिनेशन होता है आपके दिमाग को उस वक्त एक्टिव होना पड़ेगा बच्चों। अगर आपका दिमाग उस वक्त सो रहा होगा, अगर आपका दिमाग ट्रेंड नहीं होगा कि इस वक्त मुझे एक्टिव होना पड़ता है, तो फिर आपका दिमाग एक्टिव नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आपसे पूछूं, आप हर दिन एक पर्टिकुलर टाइम पे उठते होंगे, आप हर दिन एक पर्टिकुलर टाइम में सोते होंगे, ठीक है। मान लो एज एन एग्जाम्पल देता हूं कि अगर आप रात को हर दिन 11 बजे सोते हो, किसी एक दिन अगर आप 11 बजे के बियॉन्ड जगने की कोशिश करते हो तो आपको पता है कि भाई 11 बजे होते होते आपका, आपको नींद आने लग जाती है, क्योंकि आपका दिमाग, आपकी बॉडी ट्रेंड होती है। जब आप हर दिन एक पर्टिकुलर टाइम पे आप ब्रेकफास्ट करते हो या लंच करते हो, उस टाइम के आसपास अगर आप ब्रेकफास्ट या लंच ना करो तो आपको उस वक्त बहुत ज्यादा भूख लगती है, क्योंकि आपकी बॉडी ट्रेंड है, दिमाग ट्रेंड है कि यार इस वक्त इस बॉडी को खाना मिलता है। अगर आप लेट नाइट पढ़ाई करते हो और सुबह सोते हो, तो फिर जब आप बोर्ड एग्जामिनेशन लिखने जाओगे तो आपका दिमाग उस वक्त भी सो रहा होगा। ऑल्दो आपकी बॉडी वहाँ बैठी होगी लेकिन आपका दिमाग सो रहा होगा, एक्टिव नहीं होगा, आपको जवाब नहीं मिलेंगे, और तब जाकर आपका ब्रेन हो जाता है डीएक्टिवेट, पूरा ब्लैंक हो जाता है, कॉन्फिडेंस लो हो जाती है और फिर आप पछताते हो। इसलिए इसी वजह से जब हम प्रिपेयर कर रहे हैं स्टडी गैप्स के दौरान अपने रूटीन को वेल डिसिप्लिन रखेंगे, मेंटेन रखेंगे, क्योंकि ये सारी चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप मानो या ना मानो, आप मुझे बाद में आकर थैंक यू बोलोगे इस बात को लेकर, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने, हजारों लाखों बच्चों ने बोला हुआ मुझे, और हजारों लाखों बच्चों ने आकर मुझे सॉरी भी बोला हुआ है कि सर सॉरी हम आपको फॉलो नहीं किए, इसको हमने बहुत ज्यादा लाइटली ले लिया था। डोंट डू दैट एवर, ठीक है। तो 10:30 टू 1:30 पीएम आपको दिमाग को एक्टिव रखना है। तो आप पहले और दूसरे दिन आप जाओगे, आप अपने, अपना जो ग्रामर है और लिटरेचर उसको रिवाइज करोगे जल्दी जल्दी हिंदी का, क्योंकि वही आपके हाथ में है। आप सिर्फ ग्रामर और लिटरेचर को ही रिवाइज कर सकते हो, बाकी चीजों के बारे में आप क्या ही करोगे, है ना। बट चलो आफ्टरनून की बात करते हैं। आफ्टरनून में practice writing, uh, essays and letters in Hindi, है ना। तो आपने 10:30 टू 1:30 ये पूरा कंप्लीट किया, हिंदी के जितने चैप्टर्स हो सकते थे उन चैप्टर्स को लिटरेचर में कंप्लीट किया और ग्रामर का पार्ट कंप्लीट किया। अगर आप चाहो तो ये मैंने दोनों क्यों दिया हुआ है, क्योंकि मिक्स एंड मैच होगा तो बेहतर होगा, ग्रामर की प्रैक्टिस होगी और लिटरेचर में आप रीड करोगे, तो ये दोनों चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, वरना बोरिंग हो जाता है थोड़ा सा।
तो 10:30 टू 12:30 मान लेते हैं, अगर आप लिटरेचर प्रैक्टिस कर रहे हो तो 12:30 टू 1:30 आप ग्रामर प्रैक्टिस कर सकते हो, या तो बीच बीच में, जैसे आ, आपने एक घंटे ये पढ़ा, एक घंटे वो पढ़ा, आपकी मर्जी है कंप्लीटली इसको कैसे करना है, लेकिन इसके गैप में आपको ये करनी है। अब सिर्फ पढ़ाई से नहीं होगा, आपको लिखने की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, और लिखने की प्रैक्टिस किस चीज के लिए करनी है, वो आपको करनी है राइटिंग पार्ट के लिए, जो आपका होता है essays and letters in Hindi. 1:30 PM तक करने के बाद 1:30 टू 2:30 पीएम आप लंच कर सकते हो, है ना, 1:30 टू 2:30 पीएम आप लंच कर सकते हो, और साथ ही साथ 2:30 पीएम से 3:30 पीएम तक, है ना, 2:30 से 3:30 पीएम तक आप रेस्ट कर सकते हो और नैप ले सकते हो, रेस्ट और एक नैप ले सकते हो 20 मिनट से आधे घंटे का। वो बहुत बहुत पॉसिबल है, आप डेफिनेटली कर सकते हो, आपको करना भी चाहिए। नहीं करोगे ना तो फिर आपकी बॉडी जो इतनी देर मेहनत कर रही थी, आप इनफैक्ट आपने 3 घंटे पढ़ाई कर ली है, है ना, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपकी बॉडी को आप रेस्ट दो। रेस्ट देने के बाद 3:30 पीएम को रेस्ट देने के बाद वापस आप आए, फिर आपने अपना आफ्टरनून का प्रैक्टिस शुरू किया, जहां पर आपने लिखने की प्रैक्टिस की, एसेस की और लेटर्स की जो आपको आती है, और ये आपको करने हैं 2 घंटे, है ना। अगर आप सिर्फ 2 घंटे या 3 घंटे, मान लो 3 घंटे करते हो आप, जहां पर आपने 3:30 से लेके 6:30 पीएम तक, या 2 घंटे कर लो यार, 5:30, I think 5:30 PM तक करना काफी है। अगर आप 1 घंटे लेटर प्रैक्टिस करोगे, 1 घंटे ऐसे प्रैक्टिस करोगे तो काफी है, क्योंकि बहुत सारे टॉपिक्स आप इन 2 घंटे के बीच में ढूंढ पाओगे, बहुत सारे प्रैक्टिस आप कर पाओगे आराम से, है ना। और उसके बाद बाकी दिन भी तो है, वो भी हम प्रैक्टिस करेंगे। तो ये कर लिया हमने। 5:30 पीएम से लेके 6 पीएम तक आपने एक और ब्रेक ले लिया, चाय वाय पीने के लिए, लोगों से बातें करने के लिए आपने कर लिया। उसके बाद आपने क्या किया, मैं चाहता हूं कि आप इवनिंग के दौरान भी हिंदी में थोड़ा सा और एक्टिव हो जाओ, क्योंकि ये आपके अगले दिन जब आप पढ़ाई करने उठोगे सुबह सेम चीज, तो फिर आपके पास और ज्यादा you know energy होगी और दिमाग होगा प्रैक्टिस करने के लिए। तो 6 PM to 9 PM, 6 PM to 9 या 8:30 पीएम तक मैं चाहता हूं कि आप एक मॉक टेस्ट पेपर सॉल्व कर दीजिए हिंदी का। हिंदी का एक मॉक टेस्ट पेपर सॉल्व करिए। इससे क्या होगा, ना ही सिर्फ आपकी कॉन्फिडेंस बढ़ेगी, आपके अंदर एक डिफरेंट किस्म की एनर्जी आएगी कि भाई देखो मैं सॉल्व कर पा रहा हूं, है ना। तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है प्रैक्टिस करना। और आप ये भी देख पाओगे कि भाई 3 घंटे में आप हिंदी लिख पा रहे हो कि नहीं लिख पा रहे हो। तो मॉक टेस्ट पेपर सॉल्व कर दिया, ठीक है। तो इसके बाद फिर आप डिनर करने के बाद आराम से सो जाना 10 बजे या 11 बजे के आसपास, जैसे भी आपका हो पाता है। और उसके बाद सुबह कोशिश करिएगा कि आप 10 बजे भी सो जाते हो। अगर मैं 6 घंटे की नींद मान लूं या 7 घंटे की नींद मान लूं तो 10 से 5 बजे होते हैं, तो आपके पास 7 घंटे काफी, आप 5 बजे उठ सकते हो। या तो आप, आप चाहते हो कि नहीं सर मैं थोड़ा और पढ़ाई करना चाहता हूं इसके बाद, तो फिर आप पढ़ाई कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप 11 बजे सोकर आप 6 बजे उठ सकते हो, कोई इशू नहीं है। लेकिन 7 घंटे की नींद बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, वरना आप हेल्दी नहीं रहोगे। आपका दिमाग, जैसे आपको पता ही है, अगर आपकी नींद अच्छी नहीं होती है तो फिर आप किरकिरे होते हो, थोड़ा इरिटेटेड होते हो, मम्मी पापा जल्दी गुस्सा कर लेते हो, है ना, और थोड़ा सा सर दर्द होता है, ये सारी चीजें होती हैं अगर आपकी नींद ठीक से ना हो। तो एक अच्छी नींद बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
ठीक है, तो सात घंटे अच्छे से सो जाना, छह बजे उठकर फिर आपको जो करना है आप डेफिनेटली करना। स्पेशल बात क्या पता है, छह बजे उठने के बाद आप जो कल, कल जो आपने दिया था पेपर, उसमें जो जो गलतियाँ हुई हैं उन गलतियों को आप दोबारा प्रैक्टिस कर सकते हो। ठीक है कि भाई ये गलतियाँ हुई थी, इसको मैं रिवाइज कर लेता हूँ, फिर आप जाकर दोबारा मॉर्निंग रूटीन आपका शुरू करना जो डे थ्री एंड फोर का होगा। तो डे वन एंड टू में आपने कर लिया दोनों चीजें, तो मतलब डे वन और टू में आपने दो मॉक टेस्ट पेपर कर लिए हैं, आपने पूरा ग्रामर और लिटरेचर रिवाइज कर लिया है, एसे और आपका लेटर भी आपने, या तो जो भी राइटिंग सेक्शन में आता है वो आपने प्रैक्टिस कर ली है। तो कुल मिलाकर आपने इस चीज के लिए छह घंटे दे दिए हैं, इस चीज के लिए चार घंटे और मॉक टेस्ट पेपर के लिए छह घंटे। तो इतनी पढ़ाई आपके दो घंटे दो दिन में हो चुकी है, यानी कि छह छह बारह और चार, सोलह घंटे की पढ़ाई आपके दो दिन में हो चुकी है आराम से। ठीक है, चलो अब बात करते हैं डे थ्री एंड फोर की, यानी कि भाई ये आपने फिफ्टीन फरवरी और सिक्सटीन फरवरी को किया, अब हम बात करने वाले हैं सेवनटीन फरवरी और एटीन फरवरी को। ठीक है, तो सेवनटीन फरवरी और एटीन फरवरी को हम क्या करेंगे, एक और बार रिवाइज करेंगे हिंदी के टॉपिक्स के लिए। ठीक है, जहाँ जहाँ पर आपकी कुछ मिस आउट हुई है वो सारी चीजें हम रिवाइज करके पूरा कंप्लीट कर देंगे। कोई टॉपिक अगर इसके बाद बच गया होगा तो एक नजर आप उस पर भी फेर सकते हो। ठीक है, इसको अगेन इस रिविजन के लिए आपको थोड़ा सा, अगर आप सुबह जल्दी उठ पाओगे ना तो आई थिंक, uh, मेरे ख्याल से बेहतर होगा। Uh, ये आप कर लेना between six P M to eight P M, है ना, सिक्स ए एम टू, मेरे my mistake, six A M to nine A M के बीच में इसको आप कर दीजिएगा, ताकि आप uh, फिर ब्रेकफास्ट का ब्रेक लेकर आपका यहाँ पर है ना, यहाँ पर आप एक मॉक टेस्ट पेपर थ्री भी दे दो। यहाँ पर आपने एक मॉक पेपर, दो मॉक पेपर दे दिया था, यहाँ पर मॉक टेस्ट पेपर थ्री दे दीजिए, again from ten thirty A M to one thirty P M, ताकि आपका प्रैक्टिस बना रहे, उस वक्त आपका ब्रेन सबसे ज्यादा एक्टिव रहे। उसके बाद आप लंच ब्रेक लेने के बाद you can continue doing this same, lunch break ले लिया, नैप ले लिया, रेस्ट ले लिया, थ्री थर्टी पी एम आपने शुरू किया, focus on weak areas identified during practice. इसके दौरान आपके जो भी वीक एरियाज आए हुए हैं, जो जो टॉपिक अभी भी नहीं हो रहा है, उनको आप दोबारा रिवाइज करोगे। उसके बाद फाइव थर्टी को एक ब्रेक लेने के बाद, फाइव थर्टी पी एम को एक ब्रेक लेने के बाद you will come back to evening, जहाँ पर आप उन चीजों को एक बार रिवाइज कर लोगे जहाँ पर आपने uh, जो आपके लिए बहुत इजीली आता है, है ना। जैसे अगर आपको ग्रामर बहुत इजीली आता है, उनको एक और बार रिवाइज कर लोगे, या तो उन टॉपिक्स को कर लोगे जो टॉपिक्स आपने बिल्कुल भी नहीं पढ़े हुए हैं, छुए भी नहीं है, आपके पास बहुत वक्त आपको यहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है, then I continue with your day five to six. Day five to six यानी कि अगर आपका नाइनटीन फरवरी और ट्वेंटी फरवरी की बात करूँगा तो अगेन द स्टोरी कंटिन्यूज। ठीक है, you will continue with your poems and stories. आपका जो भी पोएम वगैरह है अगर मिस आउट हो गया तो उसको एक बार पढ़ाई कर लीजिए अच्छे से, लिटरेचर में कंप्लीट कर दीजिए, पूरा फाइनलाइज कर दीजिए। इसके बाद हम इस चीज को दोबारा मुड़कर नहीं देखेंगे। और उसके बाद then of course will get into mock test paper again, है ना। मॉक टेस्ट पेपर के बदले मैं कहूँगा कि आप पिछले दो साल के पीवाईक्यूज को सॉल्व करिए, पिछले दो साल के पीवाईक्यूज को सॉल्व करिए, starting from ten thirty going till five thirty, ठीक है, 10:30 टू 1:30 एक सेक्शन हो गया, उसके बाद 3:30 टू 5:30 दूसरा सेक्शन हो गया। दो मॉक टेस्ट पेपर सॉल्व कर लीजिएगा, मतलब दो, दो पीवाईक्यूज, दो साल के पिछले दो साल के पीवाईक्यूज को सॉल्व कर दीजिएगा हिंदी का, ताकि आपके अंदर और कॉन्फिडेंस बढ़ जाए। Let me tell you, Hindi के बहुत सारे सवाल रिपीटेड होते हैं, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद मैं नहीं चाहता कि आप कोई भी पढ़ाई करो रात के वक्त, रात के वक्त नो मोर पढ़ाई। 5:30 हो गई, आपने कर लिया। अगर कुछ बच गया हो, समरी उमरी आपको रिवाइज करनी हो, उनके थ्रू करिए। कोई भी भारी पढ़ाई ना ही एग्जामिनेशन 21 फरवरी के एक दिन पहले 20 फरवरी के रात को होगी, और ना ही कोई पढ़ाई सुबह उठने के बाद होगी, ठीक है। आपको अगर कोई समरी वमरी रिवाइज करनी है तो वो आप कर लीजिए, जो भी आपने नोट्स वोट्स बनाए उसको एक बार पलट लीजिए। टेंशन बिल्कुल नहीं लेना, अपने माँ बाप से बात करिए ताकि आपका स्ट्रेस और कम हो जाए, दोस्तों से बात करिए स्ट्रेस और कम हो जाएगा। लेकिन इसके बाद कोई भी भारी पढ़ाई और नहीं, दिमाग को और स्ट्रेन नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये हो जाता आपका हिंदी का प्रॉपर टाइम टेबल, और इसी बेसिस में हम हमारे आने वाले सब्जेक्ट्स को भी ध्यान से देखेंगे, ठीक है बेटा। ये अच्छा लगा तो इसको एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं to the next one, which is your week 2 for your English exam preparation. और इंग्लिश एग्जामिनेशन प्रिपरेशन मेरे ख्याल से मोस्टली हिंदी जैसे ही है, कोई डिफरेंस नहीं है। आपका वही सेम चीज, सेम चीज लागू होगा जैसे हमने हिंदी में देखा था कि आपको मॉक टेस्ट पेपर कब करना है, ग्रामर लिटरेचर कब करना है, पोएम कब करना है, आपका लेटर राइटिंग एसे या बाकी चीजें कब करनी है। एग्जैक्ट सेम पैटर्न पर आपका इंग्लिश भी चलेगा। और इंग्लिश में आपको बेसिकली अगर 21 फरवरी से 26 फरवरी की बात करूं तो आपके पास 4 दिन का गैप है, twenty second, twenty third, twenty fourth, twenty fifth, तो ये 4 दिन का गैप है। इन 4 दिन के गैप में आपका जो ये वाला सेक्शन था, पीवाईक्यूज वाला सेक्शन था, वो आपको सेकंड डे पे मूव करना पड़ेगा, उसके अलावा और कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो इंग्लिश एग्जामिनेशन के लिए मैं अभी आपको एक बार थोड़ा सा जल्दी से बता देता हूं कैसे करना है, ठीक है। डे 1 और 2 में सबसे पहले हम अपना, अ, ग्रामर सॉर्ट कर लें। मेरे ख्याल से डे 1 काफी है ना, डे 1 काफी है ग्रामर सॉर्ट करने के लिए। हम क्या करेंगे, वही हमारा सिलसिला शुरू हो जाएगा, ठीक है। 6 बजे आप उठे, seven A M to nine A M, है ना। हम क्या करेंगे, seven A M to nine A M हमने अपना ग्रामर एक बार अच्छे से देख लिया। 2 घंटे में अपने अपना ग्रामर दोबारा से रिवाइज कर लिया है, प्रैक्टिस कर लिए। पूरा नहीं हुआ होगा, रिवीजन पूरी नहीं होगी ग्रामर की, it's okay, that's absolutely fine. लेकिन इसके बाद हम दोबारा 10:30 टू 1:30 पी एम बैठेंगे मॉक टेस्ट पेपर 1 के लिए, ठीक है। M T number 1, mock test number 1 करेंगे हम, ठीक है। 1:30 तक हो गया, फिर हमने लंच वंच वगैरह सब कर ली। उसके बाद 3:30 हमने दोबारा बैठे, और 3:30 बैठने के बाद हमने क्या किया, आप देखोगे 3:30 P M to 5:30 P M हमने कॉम्प्रिहेंसिव और अनसीन पैसेजेस को एक बार रिवाइज कर लिया। हमने बहुत सारे और पैसेजेस को देखे, पिछले साल के पेपर्स को देखे, हमने पैसेजेस, पैसेज एक ही बार करनी है इस पूरी जर्नी पे, तो बार बार नहीं करेंगे क्योंकि पैसेज आप कितने भी कर लो आपको पढ़ के लिखना होता है, ठीक है। तो आपने ये कर लिया। उसके बाद फिर हमने एक ब्रेक लिया, 5:30 को 6 पीएम तक ब्रेक लिया। Then we went on forward to practice 6 PM से लेके 9 पीएम तक हमने क्या किया, हमने राइटिंग प्रैक्टिस की है, जहां पर जो भी चीजें आती हैं, जो भी चीजें आती है, लेटर, एसे, रिपोर्टेड स्पीच, जो भी चीजें आती हैं वो सब हमने यहां पर प्रैक्टिस कर ली, ठीक है। तो पहले दिन में आपको कितने घंटे की पढ़ाई हुई? पहले 2 घंटे यहां पर, फिर 3 घंटे का एक मॉक टेस्ट पेपर, तो हो गए आपके 5 घंटे। उसके बाद फिर आपने दोबारा यहां पर 3 घंटे दिया है, तो आपने पहले दिन 8 घंटे की पढ़ाई कर ली है, which I think more than sufficient होता है। <coughs> अब दूसरे दिन चलते हैं हम, है ना, सेकेंड डे। सेकेंड डे में हम क्या करेंगे, सेकेंड डे में हम सेम प्रोसेस एक और बार रिपीट करेंगे, ठीक है। सेकेंड डे हम एक और बार सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे ताकि आपका ग्रामर अब कंप्लीट हो जाए। आपने मॉक टेस्ट पेपर 2 दे दिया है, उसके बाद फिर आपने पैसेजेस को एक और बार देख लिया, नहीं पैसेजेस को दोबारा नहीं देखेंगे, यहां पर हम दोबारा इन दोनों सेक्शंस में राइटिंग प्रैक्टिस को कंप्लीट कर देंगे, क्योंकि मेरे ख्याल से इंग्लिश में आपको सिर्फ लेटर और एसे नहीं, और भी बहुत सारी चीजें आती है राइटिंग वाले सेक्शन में, तो राइटिंग और राइटिंग वाला पार्ट जो है पूरा का पूरा इसमें कंप्लीट कर देंगे दूसरे दिन। तो पहले 2 दिन हमने ग्रामर और राइटिंग पूरी की पूरी प्रैक्टिस कर ली है, in fact section A reading भी प्रैक्टिस कर ली है। इसके बाद हम 2 दिन के बाद इसको नहीं छुएंगे और, ठीक है, कंप्लीट हो गया। और इनफैक्ट हमने 2 मॉक टेस्ट पेपर भी कर लिए हैं। अब अगले दिन जब आप सुबह उठते हो, डे 3 है ना, अब डे 3 की बात करते हैं। डे 3 जब आप उठते हो तो आपको क्या करना है, दोबारा 7 A M to 9 A M के बीच में ये जो दो हमारे टेस्ट पेपर्स हुए हैं डे 1 और डे 2 में, उनको जांचना है, देखना है कि कहां कहां पे क्या-क्या गलती हुई है, और करने के बाद उन सारी गलतियों को पढ़ लेना है, सीख लेना है, समझ लेना है, ठीक है। वो हो जाएगा 2 घंटे के अंदर। फिर दोबारा मैं चाहता हूं कि आप आइए और आपका 10:30 टू 1:30 एक और मॉक पेपर दे दीजिए, ठीक है बेटा, एक और मॉक पेपर दे दीजिए, तो ये हो जाएगा मॉक टेस्ट 3, इंग्लिश पेपर का मॉक टेस्ट 3 हो जाएगा, ठीक है, 10:30 टू 1:30। अब बात आती है आपकी, अ, 3:30, मतलब 1:30 की 2:30 लंच ले लिया, लंच के बाद आपने 1 घंटे रेस्ट कर लिया। अब रेस्ट करने के बाद फिर आपको क्या करना है बताता हूं, ध्यान से सुनना। इसको जाने दो आप, है ना, इसको भी जाने दो आप, मैं थोड़ा इंप्रोवाइज कर रहा हूं अभी। अब आप क्या करोगे, अब आप 3:30 से लेकर 3:30 से लेकर 5:30 तक लिटरेचर करोगे, ठीक है। फिर एक ब्रेक लोगे आप, ब्रेक लेने के बाद दोबारा क्या कहते हैं, 6 से लेकर 9 तक लिटरेचर करोगे, ठीक है, तो क्या हो गया अभी मेरे, मैंने 3:30 से लेकर 9 पीएम तक, यानी कि बेसिकली 5 घंटे में मेरा लिटरेचर रिवाइज हो जाना चाहिए। लिटरेचर यानी कि सारे के सारे चैप्टर्स रिवाइज हो जाने चाहिए, उसके क्वेश्चंस रिवाइज हो जाने चाहिए पूरा 5 घंटे के अंदर। ठीक है, मतलब रिवीजन हो गया। तो इस दिन हमने क्या क्या कर लिया, हमने जो 2 टेस्ट दिए थे उसमें जो हमारी गलतियां हुई हैं उनको रिवाइज कर लिया 2 घंटे देकर, 3 घंटे का एक और मॉक टेस्ट पेपर लिख दिया तो 5 घंटे हो गया, और बाकी 5 घंटे में पूरा लिटरेचर खत्म कर दिया। अब हम आगे बढ़ेंगे to the day 4 which is the last day for your entire English. ठीक है, डे 4 पे अभी हम आते हैं, ये बहुत ज्यादा क्रिटिकल है तो इस पर सबको ध्यान देना है कि डे 4 में क्या करना है। दोबारा हम क्या करेंगे कि हमारा जो 7 A M to 8 A M है, जो हमारी गलतियां हुई हैं, अ, मॉक टेस्ट पेपर 3 में, उन गलतियों को एक बार जांचेंगे, देखेंगे कुछ और कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। करने के बाद हम यहां पर एक ब्रेक ले लेंगे, 8 से 9 का ब्रेक ले लो, और आज के दिन आप 9 A M to 12 P M है ना, 12 पी एम तक आप दीजिए मॉक टेस्ट 4, चौथा मॉक टेस्ट पेपर, यानी कि आपने हर दिन एक एक मॉक टेस्ट पेपर दिया, आपका धीरे धीरे कॉन्फिडेंस बढ़ते जा रहा है इंग्लिश के लिए। ठीक है, आपने मॉक टेस्ट पेपर 4 दे दिया, उसके बाद आपने क्या किया, उसके बाद आपने लिटरेचर कंप्लीट कर लिया था, अब हमें पोएम कंप्लीट करना है। तो आपने 12 टू 2 का एक ब्रेक लिया, 12 से 2 का आपने एक ब्रेक ले लिया, उसके बाद 2 बजे से लेकर, ठीक है, 2 बजे से लेकर 5 बजे तक, 2 बजे से लेकर 5 बजे तक आप पोएम कंप्लीट करोगे। और मुझे लगता है कि पोएम कंप्लीट करने के लिए हमें 3 घंटे काफी होते हैं रिवाइज करने के लिए, है ना। 3 घंटे में आपने सारे पोएम्स का रिवीजन कर लिया है अच्छे से। आपने दोबारा क्या किया भाई, आपने दोबारा, अ, अब 1 घंटे का ब्रेक ले लिया, मान लो 6 पीएम को आपने ब्रेक ले लिया है 6 पीएम तक। उसके बाद 6 पीएम से लेकर 9 पीएम तक जो भी आपका इंग्लिश में और बच गया है उसको आप प्रैक्टिस करोगे। कुछ भी हो सकता है वो, कुछ भी हो सकता है वो, पोएम बच गया उसको प्रैक्टिस कर लो, इंग्लिश का कुछ लिटरेचर बच गया तो प्रैक्टिस कर लो, कुछ नोट मेकिंग कुछ भी बच गया, ग्रामर में कुछ भी बच गया उसको प्रैक्टिस कर लो। लेकिन, लेकिन जैसा मैंने कहा 9 बजे के बाद नथिंग, और अगले दिन सुबह भी नथिंग। ठीक है, so this goes as the time table for your English. मेरे साइड से जो आपको करना चाहिए स्ट्रिक्टली, अगर आपको लगता है कि हिंदी और इंग्लिश में मैंने कुछ गलत कह दिया तो let me know in the comment section, लेकिन अगर आप ये फॉलो करने वाले हो तो let me know again that exact same thing. ठीक है बेटा, तो अभी हमने हिंदी और इंग्लिश कर लिया है। मैंने बोला था आपको कि 10-15 मिनट का सेशन होगा, मुझे क्योंकि मैं इतना डिटेल में जा रहा हूँ, मुझे वक्त लग रहा है, I hope you understand, but ठीक है कर देंगे हम। अब आगे बढ़ते हैं, let's focus on our week 3 which will be our science preparation. जो हमारा सब्जेक्ट है साइंस का, उसको कैसे करना होगा। अब साइंस के लिए भी आपको इंग्लिश अगर आप देखोगे आपको 4 दिन का गैप है। 27 फरवरी को आपका आ, क्या कहते हैं 26 फरवरी को आपका इंग्लिश हो रहा है, तो 27, 28, 29 और मार्च फर्स्ट, सॉरी हाँ मार्च फर्स्ट, तो चार दिन का गैप मिल जाता है। मार्च सेकंड को आपका साइंस है। तो इन चार दिनों में एग्जैक्टली करना क्या है एक बार देख लेते हैं जल्दी से, ठीक है। अब साइंस के लिए ऑफकोर्स सी बात है, साइंस में आपका एक फेवरेट सब्जेक्ट होगा, है ना, एक फेवरेट सब्जेक्ट होगा, एक मीडियम लेवल सब्जेक्ट होगा, एक हार्ड सब्जेक्ट होगा। जो आपका फेवरेट सब्जेक्ट है उसको पहले दिन कर लीजिए, खत्म कर दीजिए उसको, ताकि उसमें कोई मार्क्स ना कटे, ठीक है। तो मेरे लिए जैसे आप देखोगे, मेरे लिए फेवरेट सब्जेक्ट आपका फिजिक्स है। मैं क्या करूंगा, सबसे पहले, सबसे पहले अगर मैं सात बजे उठ रहा हूं, मैं अगर सात बजे उठ रहा हूं तो इसको देखो, ध्यान से देखो कि क्या करना है, ठीक है। फोकस ऑन फिजिक्स टॉपिक्स में कर रहा हूं, लेकिन फोकस कैसे कर रहा हूं, मैं seven A M to nine A M मेरे चार चैप्टर्स हैं, सिर्फ चार चैप्टर्स, उन चार चैप्टर्स का ट्वेंटी मिनट्स का वन शॉट देखूंगा, ठीक है। बीस बीस मिनट वाला वन शॉट हमने बहुत बनाया हुआ है, बीस मिनट का वन शॉट देखूंगा ताकि बीस बीस बीस, चार बीस मतलब कितने हो गए भाई, चालीस मिनट, यानी कि कुल मिलाकर डेढ़ घंटे के अंदर मेरा पूरा का पूरा वन शॉट्स के थ्रू मेरा प्रिपरेशन हो जाएगा। और बाकी मैं एडिशनल आधा घंटे इसलिए दे रहा हूं ताकि वन शॉट देखते हुए अगर आप नोट्स वगैरह बना रहे हो तो आपको पूरे दो घंटे लग जाते हैं, ठीक है। तो दो घंटे में मैंने अपना पूरा एक बार फिजिक्स का रिवाइज कर लिया है छोटे-छोटे वन शॉट्स के थ्रू, ठीक है। अब हमारी एक्टिविटी दोबारा शुरू होती है। एक दिन में हम सिर्फ एक ही सब्जेक्ट पढ़ेंगे, मल्टीपल सब्जेक्ट नहीं पढ़ेंगे। अब हम क्या करेंगे, हम सीधा जाकर सिर्फ फिजिक्स का, सिर्फ फिजिक्स का एक मॉक टेस्ट करेंगे, ठीक है। सेम टेन थर्टी ए एम से वन थर्टी पी एम तक physics mock test number one, सिर्फ फिजिक्स का मॉक टेस्ट करेंगे। कॉन्फिडेंस फील करना भाई, मेरे को कॉन्फिडेंस फील करना, बढ़िया, ओके। वन थर्टी पी एम तक हो गया। उसके बाद आपको पता है टू थर्टी तक हम ब्रेक लेते हैं। उसके बाद हमने क्या किया, थ्री थर्टी पी एम से लेकर फोर थर्टी पी एम तक जो भी हमने गलतियां की है फिजिक्स पेपर में उसको दोबारा पढ़कर हमने सॉल्व कर दिया, ठीक है। तो ये हमने कर लिया, आ, रिवीजन, बढ़िया, सॉर्टेड है, ठीक है, ग्रेट। अब इसके बाद हमने क्या किया, आ, आप चाहो तो एक ब्रेक ले लो आधे घंटे का। फाइव पी एम से लेकर नाइन पी एम तक चार घंटे होते हैं। इन चार घंटों में हम ncert के सॉल्यूशंस देखेंगे, ठीक है। चार घंटों में हम ncert के सॉल्यूशंस देखेंगे। चार चैप्टर है तो भाई एक एक घंटे हर चैप्टर, एक एक घंटे हर चैप्टर, हर चैप्टर में दस से पंद्रह सवाल ही ncert के एक्सरसाइज में और कुछ सवाल आपके, अ, इंटेक्स में है, लेकिन अगर आप पूरा ओवरऑल देखोगे तो आप आराम से कर पाओगे। तो एक एक घंटे हर आप हर चैप्टर को देखकर मैं फिजिक्स के हर एक चैप्टर का ncert सोल्यूशन स्ट्रॉन्ग कर दूंगा।
डन। अब ये आप यूट्यूब से देख सकते हो या तो हमारा ncert मैराथन देख सकते हो, कहीं से भी देख सकते हो। ncert सॉल्यूशंस खत्म कर देने सारे सवाल, चैप्टर के बीच के एग्जाम्पल बाहर सब कुछ, ठीक है। अब यही सेम चीज मैं सेकेंड दिन फॉलो करूंगा केमिस्ट्री के लिए, ठीक है। डे टू सेम चीज मैं फॉलो करूंगा केमिस्ट्री के लिए, और डे थ्री सेम चीज मैं फॉलो करूंगा बायो के लिए, ठीक है। मैं अभी इंप्रोवाइज कर रहा हूं, मैं बना के कुछ और लाया था लेकिन मुझे लगता है कि ये बेहतर रहेगा आपके लिए। डे थ्री मैंने सेम चीज किया बायो के लिए, ठीक है। अब डे फोर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट डे फोर है। डे फोर में मैं चाहता हूं पूरे ध्यान से देखना बच्चों, पूरे ध्यान से देखना डे फोर में क्या करने वाले हैं, ठीक है। डे फोर में मैं चाहता हूं कि आप एक इंटरेस्टिंग चीज करो। सबसे पहले, सबसे पहले जो आपका seven A M to nine A M का गैप है ना, seven A M to nine A M का जो आपका गैप है, इस गैप में अगर आपका कुछ भी छूट गया है फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, बायो में, उसको कवर अप करिए, पढ़ाई करिए, ठीक है। वॉट एवर इज लेफ्ट उसको पढ़ाई करिए, वॉट एवर इज लेफ्ट हो जाने के बाद now I want from ten thirty, from ten thirty to one thirty I want a science mock test from you. Science mock test, पूरा साइंस का सिलेबस का, हो गया। फिर आपने ब्रेक लिया, फिर आप थ्री थर्टी को आए। Now I want three thirty to six thirty पिछले, पिछले पांच साल के पेपर्स को आपको एक बार देख लेना है, फाइव प्रीवियस ईयर पेपर्स को देख लेना है, ठीक है। देख लिया, ओके। नाउ इसके बाद अगर और अभी कुछ बच गया रिवाइज करने के लिए तो कर लेना नौ बजे तक, फिर खत्म, कुछ नहीं करना। अगर आप चाहते हो सर मेरे पास अभी वक्त है मैं एक और मॉक टेस्ट कर सकता हूं, करो, कोई इशू नहीं है, लेकिन अगर कुछ बच गया तो उसको कर लेना प्रैक्टिस। सो दिस बिकम्स, अगर मैं होता टेंथ में तो मैं ऐसे प्रैक्टिस करता मेरे साइंस के लिए, और इसी कॉन्फिडेंस से मैंने आपको ये टेक्निक बताई है। इसलिए मैं, इसलिए मैंने बीच में काट दिया, क्योंकि मुझे लगता है कि यार मिक्स एंड मैच नहीं करते हैं, गैप्स के दिन ना सॉर्ट आउट ये करते हैं। मेरे लिए फिजिक्स सबसे ईजी है तो मैं फिजिक्स पढ़ूंगा पहले, ठीक है, और फिर बायो, फिर केमिस्ट्री। आपके लिए अगर बायो सबसे ईजी है तो बायो सबसे पहले पढ़िए, क्योंकि मेरे को, मेरे को जरूरी है कि कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो मेरे अंदर। मैं ऐसे सब्जेक्ट पढ़ना नहीं चाहता जहां मेरा कॉन्फिडेंस कम हो जाए, है ना। तो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो, बढ़िया। चलो ये हो गया भाई। अब हम चलते हैं एसएसटी के लिए। एसएसटी तो एसएसटी में मिक्स एंड मैच करना जरूरी है, वरना आप बोर हो जाते हो। तो एसएसटी में मिक्स एंड मैच करेंगे। एसएसटी के लिए भी आपको चार दिन का गैप मिलेगा। तो you will have day one, you will have day two, you will have day three and day four, है ना, डे थ्री एंड डे फोर, ठीक है। चार दिन का गैप है। अब यहां पर चीजें बहुत सिंपल है, ठीक है। हिस्ट्री के, uh, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे हम सबसे पहले ध्यान देंगे फ्रॉम सेवन टू नाइन, है ना। उसके बाद थोड़ा सा चीजें बदलने के लिए हम ज्योग्राफी और पॉलिटिकल साइंस पे ध्यान देंगे, लेकिन इस पे हम ध्यान देंगे ज्योग्राफी और पॉलिटिकल साइंस इसलिए हिस्ट्री से ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं मेरे लिए इस टाइम पे करना, क्योंकि ज्योग्राफी और पॉलिटिकल साइंस पे बच्चों आप लोग का इंटरेस्ट ज्यादा होता है और क्वेश्चंस क्या कहते हैं हिस्ट्री जैसे आ, याद करने वाले से भी ज्यादा थोड़े से और लॉजिकल होते हैं, थोड़े से और टेक्निकल और थोड़े से भी थोड़े से और बुलेट पॉइंट्स वाइज होते हैं, तो वो आपके ब्रेन को थोड़ा और एक्टिवेट करता है, जिस वजह से dive into geography and political science during 10:30 to, जैसा मैंने कहा था 1:30, डेढ़ घंटे आपने या तो मिक्स एंड मैच कर लिया, ज्योग्राफी एक चैप्टर, पॉलिटिकल साइंस चैप्टर, आप मिक्स एंड मैच कर लिया, आपकी मर्जी है, ठीक है। उसके बाद 3:30 टू 3:30 टू आपने 5:30 इकोनॉमिक्स को रिवाइज कर लिया, ठीक है। उसके बाद 6 PM to 9 PM, चलो जल्दी से प्यारा सा एक एसएसटी का मॉक टेस्ट दे डालो, मॉक टेस्ट नंबर 1, ठीक है, प्यारा सा। और सिंपल भाषा में अगर आप यही चीज फॉलो कर लेते हो चौथे दिन तक, I don't think there is anything else which is which you can not do, है ना। आपने मॉर्निंग हिस्ट्री कर ली, क्योंकि मॉर्निंग सबसे ज्यादा आप एक्टिवेटेड रहते हो, जगे हुए रहते हो, तो हिस्ट्री एक ऐसे सब्जेक्ट जहां पे बहुत सारी चीजें याद करनी पड़ती है, तो सुबह पढ़ोगे तो शायद ज्यादा दिनों तक याद रहेगा। तो सेवन टू नाइन आपने हिस्ट्री कर ली। इन दोनों सब्जेक्ट ज्योग्राफी और पॉलिटिकल साइंस में आपका ब्रेन थोड़ा ज्यादा एक्टिवेटेड रहता है, तो आपने geography political science 10:30 to 1:30 कर दी ताकि एग्जामिनेशन दिन आपका ब्रेन एक्टिव रहे। फिर आपने 3:30 टू 5:30 आपने अपने इकोनॉमिक्स के चीजों को थोड़ा सा एक बार रिवाइज कर लिया, देख लिया, और उसके बाद आपने एसएसटी का एक मॉक टेस्ट दे दिया। अब जो चीज बच गई है उन चीजों को आपने डे 2 में पढ़ा, फिर एक और मॉक टेस्ट दिया, डे 3 में पढ़ा, मॉक टेस्ट दिया, डे 4 में दिया, मॉक टेस्ट दिया। 9 बजे तक आपने 4 दिन के अंदर 4 मॉक टेस्ट पेपर दे दिया एसएसटी का, और हिस्ट्री, सिविक्स, इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी सब कुछ कंप्लीट भी कर लिया। अब यहां पर आपके ऊपर है, जब आपको जो भी टॉपिक रिवाइज करना होता है, यहाँ पर एसएसटी में आप वन शॉट्स के थ्रू करते हो या ncert के थ्रू करते हो। हमारे सुरभि मैम ने हर एक चैप्टर का 30-30 मिनट्स का वन शॉट ही बनाया हुआ है, वो भी आपको काफी यूजफुल पड़ेंगे। आप आराम से चार, चार चैप्टर्स का यहाँ पर वन शॉट देख सकते हो हर चीज के लिए हर दिन। तो you have a very good timeline right now. यहाँ पर आपके टोटल नंबर ऑफ चैप्टर्स ही कुछ 14-15 होंगे, तो अगर 14-15 दिन को मैं 14-15 चैप्टर्स को मैं अगर हर दिन हर दिन अगर मैं यू नो हिस्ट्री के uh, दो, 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 हिस्ट्री के दो और इसके दो, इसके दो कर लेता, तो आराम से मेरा 3 दिन के अंदर ही पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाता है आराम से। तो आप जैसे चाहो कर सकते हो, whatever suits best for you. लेकिन ऑफकोर्स ही बात आपको याद रखना कि भाई इस पूरे दौरान हम भी मैराथन्स कर रहे होंगे यूट्यूब पर, ताकि आप उस पर भी आकर रिवीजन कर सको, ठीक है, चिंता मत करो। आगे बढ़ते हैं to the week 4 and I think it's the last examination that is mathematics. और हमारे पास तो सिर्फ और सिर्फ uh, क्या कहते हैं 3 ही दिन है मैथमेटिक्स के लिए। 7 मार्च को एसएसटी हो रहा है और आपका क्या कहते हैं ग्यारह मार्च को मैथ्स, तो आठ तारीख, नौ तारीख, दस तारीख, यही आपके पास तीन दिन है। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आपके पास एसएसटी के दिन का भी वक्त है। तो जो डे जीरो है, which is basically your SST का दिन, वो दिन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि 1:30 पीएम के एग्जामिनेशन के बाद जब आप वापस आ जाते हो घर, आप 3:30 तक रेस्ट लेने के बाद आप मैथमेटिक्स तभी शुरू कर सकते हो। मैथमेटिक्स तब के तब शुरू कर सकते हो, और मैथमेटिक्स में आप उस चैप्टर से शुरू करना जो आपका फेवरेट है और जिसका आप वन शॉट देख सकते हो 30-30 मिनट वाला, जल्दी से रिवाइज करने के लिए, ठीक है। तो मेरे ख्याल से कुछ चौदह चैप्टर्स आपके मैथमेटिक्स के, अगर चौदह चैप्टर्स के मैं 30-30 मिनट के वन शॉट्स देख लूंगा तो कितना वक्त हो जाता है भाई, मेरा हो जाता है सात घंटे, है ना, सात घंटे। तो अगर मैं डे जीरो शुरू करता हूं थ्री थर्टी, और अगर मैं उस दिन कम से कम, कम से कम अगर मैं सात चैप्टर्स यानी कि साढ़े तीन घंटे के वन शॉट देख पाता हूं और बाकी साढ़े तीन घंटे में अपने अगर नोट्स बना पाता हूं, तो आप समझ रहे हो मेरा आधा सिलेबस का रिवीजन एसएसटी के दिन ही हो जाता है मैथमेटिक्स का। और सिर्फ मैं थियरी पर्सपेक्टिव में बोल रहा हूं, मैं न्यूमेरिकल पर्सपेक्टिव, प्रैक्टिस पर्सपेक्टिव में नहीं बोल रहा। प्रैक्टिस हम करेंगे इसके बाद, है ना। तो हमने क्या किया, डे जीरो में कम से कम सेवन चैप्टर्स को रिवाइज करने का प्लान बनाया है बाय वॉचिंग थर्टी मिनट का वन शॉट, ठीक है। और बाकी साढ़े तीन घंटे, जैसे डे जीरो अगर मैं थ्री थर्टी शुरू करता हूं, सात घंटे होते हैं दस बजे तक, ठीक है, या तो टेन थर्टी तक, which is a good amount of time, seven hours good amount of time. और अगर मैं वन शॉट देखते देखते खुद नोट्स बनाते बनाते कर रहा हूं तो मैं आराम से सात चैप्टर्स कर सकता हूं, आराम से, है ना। थ्री थर्टी टू फोर एक देख लिया, फिर मैंने नोट्स बनाए तो एक घंटे लग गए। तो ऐसे करके मैं सात चैप्टर्स कर सकता हूं, ब्रेक भी ले लिया बीच में, जैसे भी करना है, अगर करना हो तो आराम से कर सकते हो। तो सात चैप्टर्स वहां पे हो गए। उसके बाद मैं क्या करूंगा, आ, हमारा जो दूसरा दिन है उस दिन सुबह उठकर हमारा जो seven A M to nine A M है, seven A M to nine A M का जो वक्त है, इन सात चैप्टर्स में अगर मेरा कुछ बच गया है उसको कंप्लीट करूंगा। कंप्लीट करने के बाद फिर मेरा रूटीन शुरू होता है हर दिन का सेम, टेन थर्टी टू वन थर्टी मैं मैथ्स का एक मॉक टेस्ट दूंगा, ठीक है। टेन थर्टी टू वन थर्टी मैं एक मैथ्स का मॉक टेस्ट दूंगा फुल सिलेबस का, चाहे मैंने वन पहले सात चैप्टर्स के रिवाइज की हो, कोई बात नहीं, मैंने पहले पढ़ा हुआ है ना, मैं तो इसमें रिवाइज कर रहा हूं, मैं पढ़ाई कुछ नहीं कर रहा, रिवाइज कर रहा हूं, तो कुछ ना कुछ तो याद रहेगा, ठीक है। वन थर्टी मैंने दे दिया। उसके बाद जो भी था मैंने थ्री थर्टी से लेकर फोर थर्टी तक जो मेरी गलतियां हुई हैं मॉक टेस्ट पेपर वन में उसको मैंने पढ़ा, ठीक है, उन टॉपिक्स को मैंने कंप्लीट किया, मिस्टेक्स को मैंने पढ़ाई की, ठीक है, कर लिया मैंने। उसके बाद फाइव थर्टी पी एम मैंने एक घंटे का ब्रेक और ले लिया। Five thirty P M to nine P M मैंने एग्जैक्टली ये जो मैंने सात चैप्टर्स पढ़े हुए हैं उन सात चैप्टर्स के न्यूमेरिकल्स को प्रैक्टिस करना शुरू किया। कितना वक्त मिल गया मेरे को यहां पर? साढ़े तीन घंटे। साढ़े तीन घंटे मैंने उन सात चैप्टर्स को प्रैक्टिस करना शुरू कर दिया।
बढ़िया, चलो अब हम आगे बढ़ते हैं। सर अभी भी तो दिन बाकी है। हाँ अभी भी दिन भी बाकी है और वक्त भी बाकी है, अभी है हमारे पास दो दिन और है। लेकिन अब तक क्या हो गया है, मैंने एक मॉक टेस्ट पेपर दे दिया है, सात चैप्टर्स का थियरी कंप्लीटेड है और मैंने न्यूमेरिकल्स एक सेट तक कर लिया है, प्रैक्टिस कर ली है मैंने, है ना। अब हम डे टू में थोड़ी चीजों को बदलेंगे। हम क्या करेंगे, दोबारा seven A M to nine A M, दोबारा seven A M to nine A M और सात चैप्टर्स बच गए मान लो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, मैं यहां पर और तीन चैप्टर्स कंप्लीट करूंगा, वन शॉट देकर, तीन चैप्टर्स वन शॉट देकर कंप्लीट कर दूंगा, ठीक है। बढ़िया, वन शॉट देखकर मैंने थियोरी कंप्लीट कर दी है इसकी, कूल है, ओके। उसके बाद फिर उन तीन चैप्टर्स से रिलेटेड जो न्यूमेरिकल्स हैं और जो आ, बाकी सात चैप्टर्स, मतलब टोटल मेरे दस चैप्टर्स के जो न्यूमेरिकल्स हैं, प्रॉब्लम्स हैं, उनको मैं दोबारा यहां पर टेन ए एम से लेकर, है ना, वन पी एम तक या तो वन थर्टी पी एम तक प्रैक्टिस करूंगा। कितने हो गए मेरे, साढ़े तीन घंटे ना न्यूमेरिकल, टेन चैप्टर्स न्यूमेरिकल प्रैक्टिस, ठीक है। मैं तो यही करूंगा भाई। तो वन थर्टी पी एम तक हो गया। तो अब मेरा क्या हो गया, मेरा अब seventy five percentage of syllabus complete हो जाता है with theory and with problem practice एक अच्छे लेवल पे, है ना। लेकिन अभी भी मेरे पास वक्त है भाई, ब्रेक वेक लेके, रेस्ट वगैरह लेके थ्री थर्टी पी एम को जब मैं शुरू करता हूं और फाइव थर्टी पी एम तक जाता हूं, इसमें मैंने क्या किया, इसमें मैंने तीन चैप्टर्स को और वन शॉट देख लिया, तीन चैप्टर्स का वन शॉट और मैंने देख लिया, ठीक है। उसके बाद again the day starts six P M to nine P M, six P M to nine P M, three chapter है जो, जो चार चैप्टर्स बच गए ना उसको कंप्लीट कर दिया मैंने। Six P M to nine P M मैंने दोबारा प्रॉब्लम्स प्रैक्टिस की। अब वो मैं इन चार चैप्टर्स की भी कर सकता हूं या तो फिर सब चौदह चौदह चैप्टर्स के भी कर सकता हूं, आपकी मर्जी है, जितना आपको करना आप कर सकते हो, क्योंकि यहां पर भी आपके पास तीन घंटे का वक्त है, ठीक है। उसके बाद आपने डिनर कर लिया, डिनर करने के बाद आपको दोबारा प्रैक्टिस करनी है तो you can definitely go forward और प्रैक्टिस करनी, क्योंकि आप देखो मैं नौ बजे के बाद कुछ बोल ही नहीं रहा आपको, मैं बस चाहता हूं कि आप दस से ग्यारह बजे के अंदर सो जाओ, ठीक है। तो अगर आपको करना है तो आप कर सकते हो, मैं रोक नहीं रहा आपको। फिर आते हैं हमारे डे थ्री, जो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, अपने मोटिवेशन को अप रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। Seven A M to nine A M, same चीज, seven A M to nine A M. अगर कुछ बच गया है, अगर कुछ भी बच गया है रिवाइज करने के लिए, रिवाइज कर लेने का। Then will go forward for ten thirty to one thirty mock test two, mock test two, ठीक है। और एक घंटे का ब्रेक लेंगे सिर्फ। फिर टू थर्टी टू फाइव थर्टी हम मॉक टेस्ट थ्री देंगे, ठीक है। उसके बाद सिक्स टू नाइन जो गलतियां हुई हैं वो सुधारेंगे, कोई न्यूमेरिकल्स प्रॉब्लम्स बच गए तो वो कर लेंगे मैथ्स में। According to me this becomes one of the best time tables which you can follow. अगर आपका मैथ्स स्ट्रांग है नहीं है फर्क ही नहीं पड़ता।
और इस पूरे पूरे टाइम टेबल में मैंने आपको बताया बहुत सारे मॉक टेस्ट के बारे में। सर वो मॉक टेस्ट कहां से मिलेंगे? हाँ भाई, इतने देर से यहां पट्टी चल रही है, दिख रहा होगा ना, देखो क्या लिखा हुआ है, free all subjects test series for CBSE 9 and 10 with PDF solutions. और कहां मिलेगा ये? Link is there in the description. जाइए डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है, और जैसे आप चले जाते हो वहां पर बाय नाउ का ऑप्शन होगा। हजार रुपए का टेस्ट सीरीज जीरो पे आता है। साइंस के लिए, एसएसटी के लिए, मैथमेटिक्स बेसिक स्टैंडर्ड दोनों और इंग्लिश के लिए आपके पास है। हिंदी का मैं बहुत जल्दी निकालने वाला हूं टेस्ट सीरीज, निकाल दिया। तो आपने बाय नाउ पे क्लिक करके साइन अप कर लिया, बस इतना करना है। साइन अप करने के बाद आपका एक अच्छे से मैं बताता हूं कि टेस्ट कैसे लिखना है। आपके सामने एक आ जाएगी, you know, आपकी प्रोफाइल बन जाएगी और प्रोफाइल पे आपको माई टेस्ट का ऑप्शन होगा। जहां जहां पे आपको मैंने बताया हुआ है मॉक टेस्ट कर लेना, वहां पर आप इन्हीं मॉक टेस्ट का इस्तेमाल कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। आपने माई टेस्ट पे क्लिक किया, लाइव एंड अपकमिंग पे क्लिक किया और सीधा आ गया व्यू सिलेबस देख लिया आपने। सिलेबस देखने के बाद अटेम्प्ट नाउ किया, आपके सामने स्टार्ट टेस्ट आ जाएगा। ये latest CBSE pattern with 50% of competency question वाला मॉक पेपर है। अस्सी मार्क्स का पेपर होगा, तीन घंटे का होगा, 38 क्वेश्चंस एग्जैक्ट पेपर पैटर्न पे होगी। आपने स्टार्ट टेस्ट किया, टेस्ट लिख दिया, टेस्ट लिखने के बाद टाइमर के साथ टेस्ट लिखने के बाद आपने सबमिट एंड एंड टेस्ट कर लिया। उसके बाद आपने डाउनलोड कैसे करना है आंसर्स को, मोर सेक्शन में जाना है, मोर सेक्शन में आपको मिल जाएगी कंटेंट लाइब्रेरी। कंटेंट लाइब्रेरी क्लिक करोगे तो टेस्ट सीरीज का नाम क्लिक करिए, जो सब्जेक्ट का आपने टेस्ट लिखा हुआ है उस टेस्ट सब्जेक्ट पे क्लिक करिए और उस सब्जेक्ट के कौन सा मॉक टेस्ट लिखा हुआ है उस पर रीड पे क्लिक करिए और फिर आपका सामने आपका पीडीएफ सोल्यूशन आ जाएगा along with you know download and print option, completely your call. ठीक है बेटा, तो अभी हमने क्या क्या कर लिया, हमने रियलिस्टिक गोल सेट किए, हमने स्टडी गैप्स को सही से यूटिलाइज किया, एक सॉर्ट ऑफ शेड्यूल बनाया अपने लिए और अपने गलतियों पे काम भी किया। और हमने ये भी कोशिश की कि हम सुबह छह बजे उठ रहे हैं, सात बजे से पढ़ाई शुरू कर रहे हैं, लेकिन रात को नौ बजे खत्म भी कर रहे हैं। <coughs> अपने दिमाग को, अपने बॉडी को ज्यादा स्ट्रेन भी नहीं किया। ऑल्दो आप कर सकते हो थोड़ा बहुत स्ट्रेन, हाँ सर नौ नहीं सर हम मैं ग्यारह बजे तक करता हूं, मेरे कोई इशू नहीं है, लेकिन उससे ज्यादा स्ट्रेन नहीं करना है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इस पूरे दौरान बच्चों लोगों से बात करना, सब कुछ करना बहुत इंपॉर्टेंट। मैं आपको यह कहना चाहता हूं कि यार कोई कुछ भी कह दे, इस दौरान सबसे ज्यादा स्ट्रेस होता है। आपके पेरेंट्स कुछ भी कह दे, आपके दोस्त कुछ भी कह ले, कुछ भी कोई भी कह ले, अपने आप को कभी भी चेहरा देखकर ना कहना कि तुमसे ना हो पाएगा। क्योंकि लेट मी टेल यू, कोई आप पे भरोसा करे या ना करे, आप खुद पे भरोसा करो या ना करो, मैं आपको कहना चाहता हूं कि मैं आप पे भरोसा करता हूं and I know that you can and you will. तो मैं बस आप लोगों से कमेंट्स में स्पैम करवाना चाहता हूं कि भाई स्पैम कर देना कि sir I can and I will, watch me, मैं करके दिखाता हूं। यही चाहिए हर एक बच्चे का जो यूट्यूब सेशन देख रहा है उस बच्चे का न्यूज़पेपर में चेहरा आना चाहिए। भाई मैं बस इतना चाहता हूं कि टॉप कर दिया इस बच्चे ने।
बताना मुझे अगर मुझसे कोई गलती हो गई आज, या तो अगर सेशन अच्छा लगा तो please make sure to hit the like button, share this video, subscribe to the channel. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Peace people.